Hello friends, smart and tricky study YouTube channel में आपका स्वागत है। RRB junior engineer CBT 1 का एग्ज़ाम सभी शिफ्ट का ख़त्म हो गया है। सो फ्रेंड, इसमें हम देखेंगे कि क्या गुड अटैम्प्ट सभी बच्चों के रहे हैं और कौन से जोन रेड जोन में आते हैं जिसमें कट ऑफ हाई रहने के ज़्यादा चांसेस है, और कौन से जोन है जिनमें cut off on an average रहती है, मीन्स सेफ जोन है। और इसमें हम देखेंगे कि कौन सी शिफ्ट ज़्यादा टफ रही है और कौन सी शिफ्ट ज़्यादा इजी रही है। So friend, let's start from analysis how much question attempt by student. So friend, आप देख सकते हैं कि वोट्स यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 6687 वोट्स किए गए हैं। ये ऑनलाइन नेट से लिया गया है और जिसमें आप देख सकते हैं कि 60 to 80 जो क्वेश्चन अटैम्प्ट किए गए हैं, 43% स्टूडेंट है जिन्होंने 60 to 80 question attempt किए हैं और अबो 80 28%। So friend, cut off totally depend करती है आपकी एक्यूरेसी पर, और एक्यूरेसी जितनी ज़्यादा होगी उतना ज़्यादा कट ऑफ भी डिपेंड करता है। और नॉर्मलाइजेशन, जैसे कि आपने RRB ALP में आपने देखा होगा नॉर्मलाइजेशन कैसे हुआ है, और RRB group D में आपने देखा नॉर्मलाइजेशन कैसे हुआ है। सो नॉर्मलाइजेशन अगर देखें तो नॉर्मलाइजेशन जो होता है इजी शिफ्ट का, अगर आपकी शिफ्ट इजी है तो इजी में नॉर्मलाइजेशन आपको सिर्फ 7 से 8 नंबर तक का ही नॉर्मलाइजेशन दिखेगा, जबकि जो मॉडरेट लेवल है, मॉडरेट लेवल में आपको 12 से 13 नंबर तक का, और आपको टफ में, टफ अगर है, ज़्यादा से ज़्यादा टफ है तो 16 से 18 नंबर तक का आपका नॉर्मलाइजेशन आप देख सकते हैं। सो फ्रेंड, RRB JE में आपको पता है कि 13,487 वैकेंसीज हैं, जिसके लिए 77 to 80% student ने 77 to 80% student ने एग्ज़ाम अब की बार दिया है। सो फ्रेंड, अभी देखते हैं कि सेफ जोन में कट ऑफ कितनी रहेगी और रेड जोन में कट ऑफ कितनी रहेगी। और उससे पहले आप देख सकते हैं कि मॉडरेट लेवल टोटल शिफ्ट में जो इजी है उसमें 55% इजी शिफ्ट आई हैं और मॉडरेट 35% और 10% क्या है, टफ रही हैं। सो फ्रेंड, अभी देखते हैं कि सेफ जोन में कौन कौन से हैं और कट ऑफ कितनी रहेगी। सेफ जोन में आप देख सकते हैं कि RRB Muzaffarpur, Bilaspur, Gorakhpur, Ranchi, Siliguri, Trivandrum, RRB Bhopal, RRB Bhubaneswar, RRB Guwahati, RRB Jammu, RRB Malda. So friend, इनमें हम देखते हैं कट ऑफ कितनी रही है। आप देख सकते हैं 60 to 65 जो है जनरल की कट ऑफ है, 60 to 65 general की कट ऑफ है। OBC की जो कट ऑफ है वो 55 to 60 रहेगी और SC की 50 to 55 और ST की 40 प्लस आपको देखने को मिल सकती है। सो फ्रेंड, आप इस जोन में देख सकते हैं जो मिनिमम है वो 60 है, 60 तक का सेफ जोन है और उतना अगर आप अटैम्प्ट कर ले रहे हैं तो आप सेकंड पेपर की तैयारी कर सकते हैं।
ये था सेफ जोन। और अब आप देख सकते हैं रेड जोन, जिसमें जो कट ऑफ है वो मार्जिनली अफेक्ट करेगी और थोड़ी सी ज़्यादा आएगी पहले वाले के कंपेयर में। जैसे कि आप देख सकते हैं RRB Ahmedabad, Ajmer, Allahabad, Bangalore, Chandigarh, Chennai, Kolkata, Secunderabad, Mumbai और पटना, इन सब की जो कट ऑफ है अनरिजर्व की 65 to 70 तक आपकी वेरी करेगी। और OBC की जो होगी 60 to 65, SC की 55 to 60, ST की 45 प्लस। ये जो कट ऑफ है ये नॉर्मलाइजेशन के बाद है। नॉर्मलाइजेशन के बाद जो आपके मार्क्स होंगे उस बेस पर है, ना कि जो कि आपकी स्टार्टिंग में जो नंबर आ रहे हैं। अभी मान लो किसी के मार्क्स 55 बन रहे हैं, किसी के 58 बन रहे हैं या किसी के 50 बन रहे हैं, उन्हें घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो कट ऑफ है बाद में नॉर्मलाइजेशन के बाद सभी के मार्क्स इंक्रीज होंगे, क्योंकि सभी शिफ्ट का नॉर्मलाइजेशन होना अनिवार्य है। सो फ्रेंड, जनरल वाले जो कैंडिडेट है वो 65 अगर उनके मार्क्स बन जा रहे हैं इन जोन में, और अब वो 60 आप तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं 65 प्लस। और 60 मतलब जो अराउंड 60 जिन्होंने मार्क्स वैसे अटेंड कर रहे हैं आफ्टर नॉर्मलाइजेशन उनके मार्क्स ज़्यादा होंगे। 55 प्लस तक आप तैयारी कर सकते हैं। और जहाँ तक सेफ जोन की बात है वो 50 प्लस जिनके अगर मार्क्स अभी से बन रहे हैं तो वो अपनी तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं CBT 2 की। सो फ्रेंड्स, CBT 2 के लिए मैं कोर्स लेके आया हूँ, जिसमें आपको पता है CBT 2 में भी फिजिक्स और केमिस्ट्री के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। 15 क्वेश्चन आपको फिजिक्स और केमिस्ट्री के पूछे जाएंगे। और इन्हीं 15 के लिए मैंने एक कोर्स बनाया जिसमें आपको 500 MCQ provide किए जाएंगे, जो कि बेस्ट से बेस्ट होंगे। सभी MCQ best से बेस्ट होंगे। वो जो CBT 1 है RRB JE उसको देखते हुए और ALP <clears throat> और ग्रुप D को देखते हुए फिजिक्स और केमिस्ट्री के क्वेश्चन प्रिपेयर किए गए हैं। और यह जो पहला पार्ट है वो नेक्स्ट 2 दिन में आप अपलोड हो जाएगा। और सो फ्रेंड, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा कोर्स आप अटेंड कर सकें और आपको ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो देखने को मिलेगी। फिजिक्स, केमिस्ट्री और अदर जो कोर्सेज होंगे जैसे कि कंप्यूटर है, कंप्यूटर और इन्वायरमेंट साइंस के आपसे अब की बार क्वेश्चन पूछे जाएंगे। कंप्यूटर से 10 क्वेश्चन, 10 क्वेश्चन इन्वायरमेंट साइंस से। सो फ्रेंड, और PDF भी आपको ग्रुप में ही मिल जाएगी। जो गुड अटैम्प्ट रहा है मैक्सिमम स्टूडेंट को 65 रहा है, यह आप देख सकते हैं 65 आपका गुड अटैम्प्ट रहा है, जिसमें एक्यूरेसी 60 प्लस आपकी एक्यूरेसी रही है। और जो कि बच्चे 80 प्लस या 90 प्लस अगर कोई अटैम्प्ट करता तो इसका मतलब ये नहीं कि उन्होंने एक्यूरेसी के साथ किया, उनमें उनके वेरिएशन देखने को मिलेगा, 10 से 15 क्वेश्चन मैक्सिमम गलत होने के चांसेस हो जाते हैं। सो फ्रेंड, जो गुड अटैम्प्ट है या एक्यूरेसी वो 65 प्लस ही रहेगी।
Thanks for watching our YouTube channel. So friends, smart and tricky study YouTube channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें और एक लाइक का बटन ज़रूर दबाएं। Thank you.